तो नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब। और चलिए आज हम एक नए जो विज्ञापन जारी हुआ है उसके साथ उपस्थित हैं। karyalay jila ayurved adhikari bilaspur, नूतन कॉलोनी, सीपत रोड, सरकंडा, bilaspur उनचास पाँच सौ एक। आपको यही पता लिखना है, कहना चाहिए लिफाफे पर। चलिए देखिए, विज्ञापन क्रमांक स्थापना 2023 908, 25 मई 2023 को ये जारी हुआ है, लेकिन पता नहीं अभी तक हमको क्यों नहीं मिला। नहीं, ये पता तो उतने के ही जारी हुआ, लेकिन 28 जून इसका डेट है, तो ये अभी अभी कहना चाहिए ये जारी हुआ है। संचालक आयुर्वेद योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा यूनानी सिद्ध एवं होम्योपैथी, इंद्रावती भवन, तृतीय तल ब्लॉक, ये है। तो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी जो है इसके लिए पात्र हैं। रिक्ति के विवरण देख लीजिए। महिला स्वास्थ्यकर्ता जो दाई है एक पद है, भृत्य है एक पद है, चौकीदार एक पद है, औषधालय सेवक एक पद है। आगे देखते हैं, उपरोक्त भर्ती मान्य उच्चतम न्यायालय के C S L P C क्रमांक इतना के आदेश के अध्ययन होगी। ये आदेश मैंने कई वीडियो में आपके साथ शेयर किया है, इसके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। पदों की संख्या बदल सकती है। वेतनमान तो ये लेवल थ्री के लिए है और ये लेवल वन के लिए है। तो ये जो दाई है उनका वेतन कितना होगा मैं आपको बता देता हूँ। एक्सेल में मैंने एज कैलकुलेटर जो है वो सेव करके रखा है, सॉरी <laughs> सैलरी कैलकुलेटर ये लीजिए। तो यहाँ पर ये पंद्रह हज़ार छः सौ वाले जो लेवल वन है उनका जो पेमेंट है बीस हज़ार के लगभग जो है आएगा ये, और ये अट्ठारह हज़ार है इनका बेसिक जो है लेवल थ्री है, तो अट्ठारह हज़ार है, तो ये थोड़ा और पेमेंट प्लस होगा अट्ठारह हज़ार। इनका स्टार्टिंग पेमेंट होगा साढ़े बाईस हज़ार रुपया, ठीक है। यहाँ पर सब एड है ना, मूल वेतन है, फिर डियरनेस अलाउंस है, आ, ये क्या है, आ, अन्य भत्ता है, होम रेंट है मतलब कि गृह भाड़ा है, मेडिकल अलाउंस है, टोटल सैलरी उसमें डिडक्शन होता है, जनरल जीपीएफ में कटता है, फिर जीपीएस में कटता है। तो इस तरह से कट फिट के पूरा बाईस हज़ार छः सौ अस्सी और टोटल पेमेंट है पच्चीस हज़ार एक सौ चालीस। तो आगे बढ़ते हैं। तो वेतनमान हो गया, शैक्षिक योग्यता में अन्य अर्हताएँ। तो देखिए पहला पद है जो महिला कार्यकर्ता, एक उनको हाई स्कूल हायर सेकेंडरी एवं शासन द्वारा, दोनों में से एक चाहिए ना, हाई स्कूल है तो ज़रूरत नहीं है हायर सेकेंडरी की। शासन से मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण केंद्र से महिला स्वास्थ्यकर्ता का न्यूनतम एक वर्ष का प्रशिक्षण चाहिए। पद क्रमांक दो तीन चार के लिए क्या चाहिए, आठवीं कक्षा उत्तीर्ण चाहिए। नियम एवं शर्तें, तो आयु सीमा अट्ठारह से पैंतीस होती है और जिसमें विभिन्न प्रकार के छूट मिलाकर वो पैंतालीस वर्ष तक जाती है। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो आपके लिए बना दिया है, चैनल में देख लीजिएगा, और डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी दे दिया है। वांछित प्रमाण पत्र एवं अंक सूची की अभिप्रमाणित छाया प्रति सहित उम्मीदवार को 28 जून को शाम पाँच बजे तक पंजीकृत डाक जो है या स्पीड पोस्ट के कार्य से जो है karyalay jila ayurvedic अधिकारी नूतन कॉलोनी bilaspur में अनिवार्य रूप से प्राप्त हो। डाक अथवा किसी अन्य माध्यम से जो विलंब होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे।
छत्तीसगढ़ का मूल निवासी जी होना चाहिए और स्थायी जाति प्रमाण पत्र जो है संलग्न करना अनिवार्य है। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग को संबंधित अभ्यर्थियों को चयन की दशा में चयन होने के बाद ना छत्तीसगढ़ शासन सामान्य प्रशासन विभाग महानंदी भवन रायपुर के परिपत्र क्रमांक एफ तेरह डैश चार अब्लिक दो हज़ार छः अब्लिक आ प्र अब्लिक वन डैश थ्री नया रायपुर दिनांक उनतीस जून 2013 के अनुसार शपथ पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। इस शपथ के बारे में, शपथ पत्र एक्चुअल में क्या है ना, कई सारे लोग ना जो है जैसे जनरल कास्ट के हैं और ओबीसी प्रमाण पत्र बनवा के उसको सबमिट कर दिए हैं, तो इसके लिए ये प्रपत्र है, है ना। तो ये प्रपत्र अगर आपके चयन हो जाता है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए प्रपत्र जो है अवेलेबल करा दूंगा। मेरे पास है, कहीं ना कहीं तो है, मेरे को याद है। विज्ञापित विज्ञापन जारी होने के पूर्व रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र की छायाप्रति संलग्न करें। देखिए यहाँ पर कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई सर हम जो है आठवीं का तो रजिस्ट्रेशन कराए नहीं है, यहाँ पर आठवीं बारहवीं दसवीं का कहाँ मांगा है, ये जीवित पंजीयन होना चाहिए बस, ठीक है। आगे है, जन्मतिथि दर्शाने के लिए शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र की अभिप्रमाणित छायाप्रति संलग्न करना अनिवार्य है। तो देखिए पाँचवीं में भी जन्मतिथि रहता है, आठवीं में भी रहता है, दसवीं में भी रहता है। तो भाई अगर आप दसवीं पास ही नहीं है तो आठवीं का अंक सूची आपका काम करेगा। दूसरा, यदि आप दसवीं का मार्कशीट जो है सबमिट करना चाहें तो कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ सिविल सेवा नियम 1961 के नियम पाँच एवं छः की पात्रता अर्हताएं रहेगी, ठीक है। तो ये सीधी भर्ती है ना, अर्थात गवर्नमेंट जॉब है पूरी तरीका से, तो इसमें जो है सिविल सर्विस उन्नीस सौ इकसठ जो है वो काम करेगा। आ, इसका जो है ना सिविल सर्विस नियम अधिनियम दो उन्नीस सौ इकसठ, ये मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो है उस समय तो छत्तीसगढ़ राज्य बनी नहीं थी, तो जो ये उन्नीस सौ इकसठ जो मध्य प्रदेश जो नियम है ना वो छत्तीसगढ़ राज्य राज्य पर भी लागू होता है, या फिर उस उसी अधिनियम को हमने भी क्या किया है, ये किया है। तो ये नियम आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लिफाफे के ऊपर आवेदित पद का नाम तथा आवेदित वर्ग स्पष्ट पता जो है वो अवश्य लिखना है। उम्मीदवार का चयन छत्तीसगढ़ शासन द्वारा जारी निर्देशों, मार्गदर्शी सिद्धांतों तथा मापदंडों के आधार पर जिला चयन समिति द्वारा मेरिट के आधार पर किया जाएगा। शासकीय शासकीय अथवा किसी निजी संस्था से कार्यरत कर्मचारी को अपना आवेदन नियोक्ता से एनओसी करवा के देना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए लिफाफे वाला बात ना, कार्यालय का नाम, ठीक है, और आवेदित वर्ग, ठीक है, आप कौन से वर्ग में अप्लाई कर रहे हैं। अब यहाँ पर भी कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई सर हम ओबीसी में अप्लाई कर रहे हैं तो जनरल में ज़्यादा पोस्ट है, तो भाई आप जनरल में फाइट ऑलरेडी करोगे, ओबीसी में डालोगे तो भी, इसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। आवेदन पत्र का प्रारूप एवं अन्य विवरण जो है यहाँ पर देखा जा सकता है। उम्मीदवार अपना आवेदन निर्धारित प्रारूप में भेजें और विवाहित महिला है, अगर आपके सरनेम में चेंजेस आ रहा है तो उसका एक शपथ पत्र बनवा लीजिए नोटरी के पास और वो कीजिए। और उम्मीदवारों को नवीनतम पासपोर्ट साइज <clears throat> फोटोग्राफ आवेदन पत्र में निर्धारित स्थान पर जो है चिपकाया जाए, जो कि स्वप्रमाणित हो। सभी संलग्न दस्तावेज स्वप्रमाणित होना चाहिए। उम्मीदवार अपने विवाह के लिए और कोई भी कहना चाहिए अनर्हता है। और ये तो परीक्षा अवधि है तीन साल के लिए। ये छत्तीसगढ़ शासन ने नया नया जो है अमेंडमेंट किया है, पहले ये चीज़ नहीं था। चयन पूर्णतः मेरिट के आधार पर होगा। महिला स्वास्थ्यकर्ता के एक वर्षीय प्रशिक्षण प्रमाण पत्र के अंकों के मेरिट के आधार पर होगा। अब देखिए यहाँ पर कई लोग ऐसा बोलते हैं कि सर इसमें पैसा कौड़ी चलेगा, ऐसे ही चलेगा, वैसे ही चलेगा, ये सब फालतू की बातें हैं। इसमें देखिए पूरा मेरिट के आधार पर है, कोई अनुभव है ना कोई कहना चाहिए यहाँ पर साक्षात्कार है, तो कहाँ से कोई आदमी यहाँ घपला कर पाएगा? नहीं होगा। ये पूरा मेरिट होगा, पूरा जो प्रक्रिया है वो पारदर्शी है। यदि कुछ भी इधर उधर करेगा ये जो चयन समिति है तो तुरंत आदमी कोर्ट चले जाएंगे। प्रतीक्षा सूची जो है एक महीने के लिए मान्य होगा। और अगर आप जो है दस्तावेज नियुक्ति की प्रक्रिया में दस्तावेज सत्यापन के समय सभी मूल दस्तावेजों के साथ जो है उपस्थित होना अनिवार्य है। बाकी ये आवेदन पत्र है। और आपके एक और चीज़ बता देता हूँ कि लिफाफा के ऊपर क्या लिखना है, तो ये मैंने मिस कर दिया, उसके लिए सॉरी, क्योंकि यहाँ देखिए <clears throat> यहाँ पर आपको जो है आ, पता लिखना है। अरे यार इसको हिंदी में लिखना पड़ेगा तभी तो ठीक लगेगा। जहाँ पर ये डॉक्यूमेंट क्या है पहुँचना है, तो कहाँ पर पहुँचना है तो ये देख लो, karyalay jila ayurvedic adhikari bilaspur, Newton colony, Sipat road, Sarkanda, bilaspur उनचास पाँच सौ एक। तो ये पता आप सीधा सीधा सेम जो है कॉपी कर देंगे, ठीक है ना, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर आवेदित वर्ग का, ठीक है ना, तो आवेदित पद का नाम लिखिए, आवेदित पद का नाम यहाँ पर, और उसके बाद जो भी यहाँ पर आप लिखेंगे, ठीक है, उसके बाद वर्ग, तो वर्ग आप अपना वर्ग जो है जो भी है वो लिखेंगे। और उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक ऐसे करके निशान दे देंगे, निशान देते हैं नहीं भी देते हैं। यहाँ पर लिखिए प्रत्य द्वारा, सॉरी द्वारा लिखते हैं, यहाँ पर बाई लिख देते हैं या प्रेषक लिख देते हैं, जो भी हो। तो पता कैसे लिखते हैं, जैसे कि राम कुमार, ठीक है, और उसके बाद पिता श्री मोहन लाल। अब यहाँ पर वार्ड क्रमांक एक दो तीन चार है ना, मोहल्ला, फिर गांव, फिर विकास खंड, और अंत में जो सबसे जरूरत जरूरी चीज़ है ना, पिन लिखना मत भूलिएगा, ये लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सभी चीज़ें जो दिया गया है उसको स्वप्रमाणित करके इस लिफाफे में बंद करके जो है आपको भेजना है। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी इसमें कहीं पर फॉर्म सबमिट करने में आपको दिक्कत आ रही है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपको कमेंट का जवाब दूं। धन्यवाद दोस्तों।